is not equal to n m और n की value equal लहीं होती है तो उसे हम क्या बोलते है रेक्ट एंगुलर मेट्रिक्स देखिए जैसी यह लेखे लिए हमें जैसे हैं और पर Wanna आखे wasn't टीक कितनी है हमारी पिन और टीक के डीक कंटी तो थी लिए जैसी न हीघी ऐसे हो इन अछहरो है लगागर का फीर क्या हम लाक जोगा है क्या घुनDay कितनी हमारी सब्निति है तो m is not equal to and 3 is not equal to ठीक है, इसमें row और column equal लाएंगे इससी क्या होते है, रेक्ट अंगुलर मेट्रिक्स, ठीक है, इसकी बाद क्या थै, square matrix यह हमारा, जाला तर square matrix ही use होता है ठीक है, तो इसमें क्या है square matrix में क्या होता है, अब से जादा ठीक है यह जूस होता है इसमें क्या है रो और कोलम ही होते हैं वो इक्वल ही होते हैं ठीक है एम इस इकल टू एन इसमें क्या होता है एम और एन इक्वल होते हैं ठीक है इसक्वार में ठीक में तो इसमें क्या है दो रो एन दो कोलम ठीक है टू 2 into 2 M is equal to N ये दे रखा है मैं M is equal to N तो 2 बराबर 2 ये दोनो equal है square metric में क्या होता ये equal ही होते है इतना समझ में आगे आपको square metric जो होती है सबसे जादा यूद होती है इसमें row और column equal होते है left angular metric में row और column equal नहीं होते है null metric क्या होता है 00 वाली होती है column ये होते है और row ये होती है देखे जैसे दे रखा है for example ये हमने ले लिया 1,2,3,7,8,6 तो इसमें क्या है row कितनी है 2 है column कितने है 1,2,3,2 into 3 अब इसमें order निकालने है तो order निकालने के लिए क्या हम करते है horizontal क्या है row क्या है हमारी 2 है और vertical क्या है ये vertical है column है ये कितने है 3 है तो m into n is equal to m को काई से respect करते है m क्या होता है m को m क्या है row हो गए respective number of row और n क्या है respective number of column तो m into n is equal to order of matrix तो ऐसे ही अभी जैसे बताया था i और j तो इसमें क्या है ये ले लिए हमने दूसरा तो one two three seven eight six ये ही रहा हमारा तो इसमें क्या है two into three row और column row कितने है दो है column कितने है तीन है तो इसमें क्या है हमें elementary element of matrix निकाल ला है मतलब aij तो हम यहाँ पर m n लेकर aij लिया है न हमने पीछे हमने पताया था आपको अभी definition में हमने पढ़ा था aij लिया है तो i को काई से respect करते है respective number of तीक है respective number of row और j को क्या i से respect काई दिशो करते है respective column number ठीक है i को हम करते है respective row number और j को करते हैं respective column number ठीक है तो ऐसी इसको निकाल लेंगे ठीक है